हलो फ्रेंड्स मालवा रेसिपी चेनल में आप सभी लोगा बहुत स्वाग थे मैं आज आपके लिए बहुत काम की रेसिपी लेकर आई हूँ बहुत बार हम अकसर ऐसा सोचते हैं कि आप हमारे घर में यह चीज नहीं है तो यह चीज हम नहीं बना पाएंगे लेकिन ऐसा नही स्टार्ट करते हैं चोले बनाने के लिए किन-किन चीजों के आवशक्ता पड़ेगी यह देख सकते हैं यह वाइट चने है और इसे कई चेत्र में इने डालर चने भी बोला जाता है और बहुत सारी जगह पे इने चोले भी बोला जाता है तो इने में एक कटोरी ले लिया और रात बर और नाइट भिगा कर रख लिया इन चोलों में ने दो लिया है चने को और यह हमने इस तरीके से पाउल में निकाल लिया है यह एक कटोले लिया है हमने आधी कटोरी मुमफली के दाने लिये है छोटी आधी कटोरी हमने लिये है लेसुन अगर आप लेसुन नह जो कि खाने वाला सोड़ा बुला जता है वो लिया है एक चबमश नमक है एक इंच दाल चिली का टुकड़ा है दो हमने हरी इलाई चिली है पांच हमने काली मिर्च ली है आदा मेने स्टार फूल ले लिया है जो गरम खड़े मसाले में होता है और यहां पे चार लिया है और आधी कंटोटी लिया है और यहां पे लाल मिर्च का पाउडर है मनने एक चमच लिया है अदि चमच तक रिये है और तड़क पत्ता महीं तो ये तो हो गई सामगरी अब हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम और हम पर ये चले सिट्प भी हम टाल बेंगे हुआ उर्थ बेले जो हम अन्य मिर्ट इन इस आरे छीजों को और रहुंए अ में इक साथ ड्त। चले बहुत अच्छा इसका कलर आया है और यह कलर आया है और आउले की वज़े से यह देखिए तो इतने चने चने अच्छा इसका कलर आया है ठार में की AZ जो के जेंज़ में सद्व ti-yam yellow जेन दो में धे यहां हमने सब्सक्राण मालेया युछ दो सब्सक्राण दो सब्सक्रावाइब कले हैन तो मैं हम सब्सक्राण से ज़ास ग के लुँत बहुत उछाव सब्सक्राव जर्क इने पार नान दीएक, की बाटार यह देखिए बहुती इजली दब रहे हैं मतलब चने जो है बहुती अच्छे से पक चुके हैं तो चलिए इसे फ्राइ करने की तयारी करते हैं सबसे पहले मैंने पेन को गरम रख दिया है और यहां पर इसमें डालेंगे ओल ओल हमारा गरम हो गया है इसमें डालेंगे तेज पत्ता दो खड़ी मीर्चे और राई और जीरा राई जीरा शटकने के बाद हम लेटों डालेंगे कि अबने मुवभी दाने को पीस लिया था इसे डालेंगे अ है कि अब दो यहां पर हम सारे मसाले डालेंगे लाल मेर्च हल्दी पाउडर धनिया पौडर गरम मसाला अगुना जीरा इन सारी चीजों को डाल देंगे नमक हमने पखाने के लिए जब उबालने के लिए रखे थी तब डाल दिया था तो नमक हमें यहां पर नहीक डलना है जड़ा हुज अगर एक जॉमश वन डाला था और यहां पर हम डालेंगे दही दही को डानने के बाद हमें हाथ को बननी करना है इसी तरह चलाते रहना है जब तरह दही ऑईल ना छोड़े का लिने कलर आ गया है मसाले का और यहां पर अब देख सकते हैं अब हमारे चने हैं इँने हम ढलेंगे इसे हम पकने देंगे आठ से धस मिने तक तरह पाईएंगे इसके लो फ्लेम पर आठ मिनित तक पाया है और आप देख सकते हैं यह बहुत ही अच्छा आया है और यह जो में आपता नेगी यह कुश्बु बहुत ही अच्छी आरीix or अगर पत्ला पसंकरते हैं इसकी अच्छा आप टेए आप कर सकतें यृट करते हैं चम्त इसके चना मसला करने आप तो इसके खुश्बों बहुत ही अच्छे आती है एक चमच हमें इसमें डालना है और लास्ट में डालने वाली एक और चीज है जो कि दिनिये की पती यह हमें इसमें डाल रहे हैं यह इसको कर देंगे बस तो फाइनरी हमारे छोले बनकर तयार हो गए है बिना टमाटर बिना प्याज के भी छोले बहुत ही अच्छे बने हैं आप इने कूड़ी के साथ पराठे के साथ जब भी आपका कुछ अच्छा खाने कामन करता है जब आप इस रेसिपी को ट्राइ कर सकते हैं और कमेंट करके बताए आपको यह रेसिपी कैसी लगी है लाइक कर दे शेर कर दे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करना बिलकुल ना भूले मिलते हैं फ्रेंड से एक नई रेसिपी इसके साथ हैपी कोगी